हेलो स्टूडेंट, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अपना जो आ, मानव भूगोल के मूल तत्व वाली जो अपनी पुस्तक है, अपनी किताब है, उसके अंदर से जो हमारा लेसन नंबर जो अपना छूटा हुआ था मानव विकास वाला और एक परिवहन संचार वाला, जो हमने पिछले जितने भी वीडियो बनाए उसमें हमारा लेसन नंबर फोर जो था मानव विकास से संबंधित और लेसन नंबर एट जो परिवहन एवं संचार से संबंधित है और इम्पोर्टेंट भी है हमारे लिए, तो उससे संबंधित हम कुछ मानचित्र आज लेकर आए हैं। बाकी सभी हमारे जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं उन सबसे रिलेटेड मानचित्र हम अपने पहले वीडियो में दे चुके हैं। तो आज हम सबसे पहले बात करते हैं इसमें कि सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाले देश और महाद्वीप के बारे में। अगर आप इसमें देखें तो आपको इसमें दिखाई दे रहा है कि सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाला महाद्वीप कौन सा है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा सूचकांक कौन से महाद्वीप का है तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं यहाँ पर यूरोप, यूरोप महाद्वीप का सूचकांक सबसे ज़्यादा है। ठीक है, अब यूरोप महाद्वीप का सूचकांक सबसे ज़्यादा कैसे हुआ, तो आप इसके अंदर देखेंगे कि अगर हम सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाले देशों की बात करें, अगर हम यहाँ पे सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाले देशों की बात करें तो आप इसमें देखेंगे नंबर वन पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है नॉर्वे, नंबर टू पर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है आयरलैंड, नंबर थ्री पर है अपना स्विट्ज़रलैंड, नंबर फोर पर है चीन और हांगकांग और इधर नंबर फाइव पर है आइसलैंड। तो ये हमारे कुछ इसमें देश दिखाए गए हैं जो कि सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक को दर्शा रहे हैं। तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं कि जो सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक है वो इन देशों का है, इन देशों का है। अब इसमें जो हम देखें तो चीन और हांगकांग जो है ये एशिया महाद्वीप में आ रहे हैं, लेकिन अगर हम इसके अंदर देखें तो नॉर्वे, आयरलैंड, स्विट्ज़रलैंड, आइसलैंड ये सभी जो मोस्टली देश हैं जिसका मानव विकास सूचकांक सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा जर्मनी है, स्वीडन है, नीदरलैंड है, ये सभी देश कौन से महाद्वीप में आते हैं? यूरोप महाद्वीप में आते हैं। तो आप इसे अच्छे से याद करेंगे कि अगर देशों की बात की जाए तो सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाले देश हैं आपके नंबर वन पे नॉर्वे, नंबर टू पे आयरलैंड, नंबर थ्री पे स्विट्ज़रलैंड, नंबर फोर पे चीन हांगकांग और नंबर फाइव पे है अपना आइसलैंड। तो ये सभी देशों का मानव सूचकांक सबसे ज़्यादा है। इसी प्रकार से जो हमारा अगला हमारा मानचित्र है, अगर हम अगले मानचित्र पर चले अपने, तो ये है हमारा सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाला राज्य। अगर हम भारत में बात करें तो भारत में सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक कौन से राज्य का है? केरल राज्य का। तो आप इसे अच्छे से देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा मानव विकास सूचकांक वाले राज्यों में नंबर वन पर आता है केरल। केरल राज्य का लिंगानुपात भी ज़्यादा है, केरल राज्य की साक्षरता भी ज़्यादा है और केरल राज्य का मानव विकास सूचकांक भी सबसे ज़्यादा है। उसके बाद हम अगला अपना नेक्स्ट जो हम मानचित्र की बात करें, इसके अंदर आप देखेंगे कुछ हम बोझा ढोने वाले पशुओं के बारे में हम बात करते हैं। अब हम अपने लेसन नंबर एट्थ से संबंधित जो हमारा चैप्टर है परिवहन एवं संचार, उस परिवहन संचार से संबंधित अपने कुछ टॉपिक को देखते हैं, जिसमें अगर हम बात करें कि कुछ पशु जो होते हैं वो बोझा ढोने वाले पशुओं की श्रेणी में आते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं कि अलग-अलग प्रदेशों में, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जो पशु हैं वो बोझा ढोने के कार्य में काम में लिए जाते हैं। <coughs> जैसे कि हम इसमें देखें कि कुत्तों और रेंडियरों का प्रयोग, जो कुत्ते और रेंडियर हैं इनका प्रयोग लगभग उत्तरी अमेरिका और उत्तरी यूरोप, साइबेरिया के हिमाच्छादित मैदानों में सबसे ज़्यादा किया जाता है। तो आप इसमें देख सकते हैं जो कनाडा और रूस, पूर्व सोवियत संघ का जो हिमाच्छादित क्षेत्र है, मतलब हिम से आच्छादित क्षेत्र है, जो हमारे कनाडा और रूस वाले यूरेशिया वाला जो भाग है, इसके सबसे उच्च अक्षांश वाले क्षेत्र जहाँ पर कि मोस्टली बर्फ़ जमी हुई रहती है, हिमाच्छादित क्षेत्र है, वहाँ पर जो पशु हैं उनमें किन का उपयोग किया जाता है? कुत्ते और रेंडियर का उपयोग किया जाता है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो पश्चिमी देशों में घोड़ों का प्रयोग किया जाता है। अगर हम बात करें तो पश्चिमी देशों में जिन पशुओं का उपयोग किया जाता है वो कौन से हैं? घोड़े। उसी के बाद में आगे अगर हम बात करें मरुस्थलीय क्षेत्रों में ऊँटों का प्रयोग किया जाता है। ये तो आप सब बहुत अच्छे से जानते होंगे, जैसे कि हमारे यहाँ भारत में है थार का मरुस्थल, तो हम कहते हैं कि रेगिस्तान का जहाज भी कहलाता है ऊँट। तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो बोझा ढोने वाले पशु हैं उनमें ऊँटों का प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार से इसमें जो पर्वतीय प्रदेश होते हैं, जैसे कि हम बात करें हिमालय रीजन है, हिमालय रीजन में हम अधिकतर हम देखते हैं वहाँ पे खच्चर देखने को मिलते हैं हमें, ठीक है। तो पर्वतीय प्रदेश जो है वहाँ पर खच्चरों का प्रयोग किया जाता है। खच्चर आपने नाम सुना ही होगा, जब हम हिमालय रीजन में पर्वतीय क्षेत्रों में जाते हैं तो हमें खच्चर देखने को मिलते हैं। तो पर्वतीय प्रदेशों में खच्चरों का प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार से भारत में बैलों का प्रयोग छकड़ों को खींचने में किया जाता है। ये तो आप सभी जानते हैं कि भारत में बैलों का प्रयोग छकड़ों को खींचने में किया जाता है। अब इस प्रकार से ये सभी जो जगह हैं, या आपको इसमें मेंशन कर रखी है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में ऊँट जो जगह है वहाँ मेंशन कर रखी है, पर्वतीय प्रदेश भारत, उसके अलावा साइबेरिया वाला रीजन, तो ये सभी आपके हैं बोझा ढो, बोझा ढोने वाले पशु। तो इस पर आप क्वेश्चन किसी भी प्रकार से बन सकता है कि उत्तरी अमेरिका, उत्तरी यूरोप और साइबेरिया वाले रीजन में कौन से पशुओं का सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है, तो हमें उत्तर देना कुत्ते और रेंडियरों का। इस प्रकार से अब हमारा जो अगला मानचित्र है इसकी हम बात करें तो ये हम देखेंगे, इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं सड़क परिवहन की। अगर हम सड़क परिवहन जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो सड़क परिवहन में सबसे पहले इसमें देखेंगे कि विश्व में सर्वाधिक सड़क घनत्व और सबसे अधिक वाहनों की संख्या वाला महाद्वीप है। यहाँ पे आपको ग्रीन कलर दिखा रखा है, तो ग्रीन कलर का मतलब है सबसे ज़्यादा जो सड़क घनत्व है पूरे विश्व में वो कौन से महाद्वीप का है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का। तो इसमें आपको बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा है कि सबसे ज़्यादा सड़क घनत्व कौन से महाद्वीप का है, उत्तरी अमेरिका का। इसी प्रकार से अगर हम आगे देखें इसमें कि विश्व में सघनतम रेल तंत्र वाला महाद्वीप कौन सा है, तो आपको यहाँ पे ऑरेंज कलर से जो दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे कौन सा महाद्वीप दिखाई दे रहा है आपको, यूरोप महाद्वीप। तो सबसे ज़्यादा सघनतम रेल तंत्र वाला महाद्वीप पूछा जाता है तो उसमें आपका उत्तर होगा यूरोप महाद्वीप। ठीक है, सबसे ज़्यादा रेल तंत्र है आपके यूरोप महाद्वीप में। और इसके अलावा सबसे अधिक सड़क घनत्व की अगर बात की जाती है तो आपको याद रखना है उत्तरी अमेरिका। तो ये आप बहुत अच्छे से इसको नोट करेंगे। इसके बाद हम अपने अगले मानचित्र पे चलते हैं कि यूरोप में सर्वाधिक रेल घनत्व वाला देश कौन सा है। अगर हम बात करें कि यूरोप महाद्वीप का रेल तंत्र हमने देखा अभी कि सबसे ज़्यादा है, ठीक है, तो अब इसमें सबसे ज़्यादा रेल घनत्व वाला जो देश है, ये यूरोप महाद्वीप आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा महाद्वीप कौन सा है इधर, ये यूरोप महाद्वीप है। अब इस यूरोप महाद्वीप में सबसे ज़्यादा जो रेल घनत्व वाला अगर हम बात करें देश, तो वो कौन सा है, तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं रेल घनत्व सबसे ज़्यादा कौन से देश का दिखाई दे रहा है इसमें, बेल्जियम। ये यहाँ पर आपका एक देश आता है जिसका नाम है बेल्जियम, हमें याद रखना है। इसके बाद में हम अपना अगला जो लेते हैं ये है उत्तरी अमेरिका का मानचित्र। उत्तरी अमेरिका के मानचित्र में हम देखेंगे कि उत्तरी अमेरिका में सर्वाधिक विस्तृत रेल मार्ग तंत्र है जो विश्व के कुल रेल मार्गों का लगभग 40% है। मतलब सर्वाधिक विस्तृत रेल मार्ग तंत्र कौन से महाद्वीप का है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का है, सर्वाधिक विस्तृत। एक तो है सघनतम रेल तंत्र जो है यूरोप महाद्वीप का, ठीक है, और दूसरा शब्द यूज हो रहा है आपका सर्वाधिक विस्तृत रेल मार्ग तंत्र है आपका उत्तरी अमेरिका। दोनों में अंतर है, एक तो सघनतम और दूसरा है विस्तृत। तो आपको याद रखना है सघनतम में यूरोप महाद्वीप है और विस्तृत में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप जो विश्व के कुल रेल मार्गों का यहाँ पर 40% है, ठीक है। अब इसमें भी जो कनाडा में जो रेल मार्ग है वो सार्वजनिक सेक्टर में, अगर हम बात करें ये जो आपका ये वाला देश है ये कौन सा है आपका कनाडा, ये ऊपर जो देश दिखाई दे रहा है ये है कनाडा, ठीक है। कनाडा में रेल मार्ग सार्वजनिक सेक्टर के अंदर है, तो ये हमें अच्छे से नोट करना है। उसके बाद में अगला हम आगे लेते हैं अपना ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ऑस्ट्रेलिया में लगभग चालीस हज़ार किलोमीटर लंबे रेल मार्ग है जिसका 25% अकेले न्यू साउथ वेल्स में पाया जाता है। हमें याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया में चालीस हज़ार लंबे किलो मतलब चालीस हज़ार किलोमीटर लंबे रेल मार्ग है, जिसमें पच्चीस प्रतिशत अकेले कौन सी जगह पर पाया जाता है? न्यू साउथ वेल्स। ये आपको दिखाई दे रही है जगह जो है, ये कौन सी जगह है? न्यू साउथ वेल्स। तो हमें ध्यान में रखना है न्यू साउथ वेल्स कहाँ पे आता है? ऑस्ट्रेलिया में। उसके बाद में हम अपना अब आगे लेते हैं इसमें विश्व के सड़क मार्ग या महामार्ग। तो हम बात करें विश्व के सड़क मार्ग की, पूरे विश्व के अंदर जो सड़क मार्ग है जिसमें हम बात करते हैं ट्रांस कनेडियन महामार्ग है, अलास्का राजमार्ग है, पान अमेरिकन महामार्ग है। तो आपको ये सभी यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ये जो है ये ऊपर ट्रांस कनेडियन है, इधर की तरफ ये अलास्का है, यहाँ पर आपका ये पान अमेरिकन है। तो ये सभी रेल मार्ग है आपके, सॉरी महामार्ग है आपके, मतलब विश्व के सड़क मार्ग या महामार्ग। इसके अलावा मास्को व्लादिवोस्टोक महामार्ग है, नवीन मार्गों में तिब्बती क्षेत्र में आता है। इसके अलावा भारत में स्वर्णिम चतुर्भुज और राष्ट्रीय महामार्ग संख्या सेवन है, जो हम कहते हैं कि भारत में सबसे लंबी है एन एच सेवन, ठीक है। उसके बाद में अगला जो आपका नेक्स्ट है विश्व में सड़क मार्ग के अंदर, सबसे पहले हम इसमें देखते हैं ट्रांस कनेडियन महामार्ग। तो हम सबसे पहले बात करते हैं ट्रांस कनेडियन महामार्ग की। ट्रांस कनेडियन महामार्ग आप इसको देख सकते हैं, जिसको इसमें आप दिखाई दे रहा है इसमें कि ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत के वैंकूवर स्थान से, यहाँ पे एक आपको स्थान दिखाई दे रहा है, ये कौन सा स्थान है आपका? वैंकूवर, ठीक है। तो वैंकूवर स्थान आपको इसमें उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट पे दिखाई दे रहा है। ये इसका कौन सा तट है? पश्चिमी तट। और ये उत्तरी अमेरिका का कौन सा तट है? पूर्वी तट। पूर्वी तट पे जो न्यू फाउंडलैंड प्रांत का एक नगर आ रहा है वो है सेंट जॉन नगर, ठीक है। और पश्चिमी तट पे ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत का वैंकूवर स्थान आ रहा है। तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं कि ट्रांस कैनेडियन महामार्ग जो है वैंकूवर स्थान को सेंट जॉन नगर से जोड़ता है। तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं वैंकूवर स्थान को ये सेंट जॉन नगर से देख रहा, जोड़ता है। कहाँ पे वैंकूवर आ रहा है, कहाँ पे सेंट जॉन नगर आ रहा है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी तट कौन सा है, पश्चिमी तट कौन सा है। तो ये जो महामार्ग है वो कौन सा हुआ आपका? ट्रांस कैनेडियन महामार्ग। इसके बाद में नेक्स्ट जो आपका अगला मानचित्र है वो है अलास्का राजमार्ग। अलास्का राजमार्ग को आप इसमें अच्छे से देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि अलास्का के एकोरेज एक जगह आती है अलास्का में, अलास्का के एकोरेज को ये कनाडा के एडमंटन से जोड़ता है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो अलास्का राजमार्ग है ये अलास्का के एकोरेज को एडमंटन से जोड़ता है। ये अलास्का राजमार्ग है, ये वाला जो देश है ये कौन सा है आपका? अलास्का। उसके बाद में हम अगला हमारा नेक्स्ट मानचित्र पे चलते हैं जो है अफ्रीका के महामार्ग। महामार्ग का मतलब आपको याद रखना है, महामार्ग मतलब है सड़क मार्ग, मतलब जो सड़क से जो हमारे मार्ग हैं वो महामार्ग कहलाते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर हम बात करें तो ये आपको दिखाई दे रहा है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप के अंदर हम देख सकते हैं अच्छे से कि इसमें एक जगह आ रही है उत्तर में अल्जीयर्स, ये है उत्तर में अल्जीयर्स। तो उत्तर में अल्जीयर्स को ये गुयाना के कोनाक्री से जोड़ता है। एक तो ये गुयाना के कोनाक्री से जोड़ रहा है, दूसरा इसके अलावा ये कैरो को केपटाउन से जोड़ता है, ठीक है। तो इसमें आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है अल्जीयर्स को गुयाना के कोनाक्री से जोड़ रहा है और कैरो को केपटाउन से जोड़ने वाला जो महामार्ग है ये अफ्रीका के महामार्ग में आते हैं। इसके बाद जब हम अपना नेक्स्ट अगला मानचित्र देखते हैं उसमें हम देखेंगे <coughs> मास्को व्लादिवोस्टोक महामार्ग जो आपका आता है यूरेशिया में। इसमें आप देख सकते हैं अच्छे से कि ये जो है मास्को है और मास्को आपका आता है रूस के अंदर, ठीक है। ये मास्को रूस में आ रहा है और यहाँ पर ये आ रहा है व्लादिवोस्टोक, ठीक है। तो मास्को को ये कहाँ से कहाँ से है, इधर से ये मास्को से व्लादिवोस्टोक तक, तो आप इसमें देख सकते हैं ये मास्को से इधर व्लादिवोस्टोक महामार्ग है जो यूरेशिया के अंदर आता है। इसके बाद हम अपना नेक्स्ट अगला जो मानचित्र है उसमें देखते हैं कि चीन में जो महामार्ग है, चीन में महामार्ग है जो इसमें कुछ प्रमुख नगर शामिल है। इन प्रमुख नगरों को अगर हम जोड़ दें तो इन प्रमुख नगरों को जोड़ते हुए ये जो नगर हैं वो किस प्रकार से दिखते हैं, कुछ क्रिस क्रॉस करते हुए मिलते हैं, ठीक है। तो क्रिस क्रॉस करते हुए ये नगर दिखते हैं। इनमें कौन कौन से नगर शामिल है, जैसे हम बात करते हैं इसमें उत्तर में बीजिंग आ जाएगा, मध्य चीन में शंघाई आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दक्षिण में ग्वांगजाओ आ जाएगा और आपका वियतनाम के पास में शानसो आ जाएगा। तो ये जो आपके इसमें कुछ देश दिखाई दे रहे हैं चाइना के अंदर, चीन में, ठीक है, ये सभी प्रमुख नगरों को जोड़ते हुए क्रिस क्रॉस करते हैं। ये चीन में महामार्ग है। इसके अलावा चीन के अंदर तिब्बती क्षेत्र में एक नवीन महामार्ग की हम बात कर सकते हैं जो कि चेंगडू को ल्हासा से जोड़ता है। ये चेंगडू जगह है उसको ल्हासा से जोड़ने वाला एक नवीन महामार्ग है जो कि तिब्बती क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं। इसके बाद में हम अपने अगले मानचित्र को देखें तो ये हमारे भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग नेशनल हाईवे नंबर सेवन है जो कि वाराणसी को कन्याकुमारी से जोड़ता है, ये आप अच्छे से देख सकते हैं। इसके बाद में जो हमारा अगला है ये स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है जिसके अंदर भारत के महानगर शामिल है जो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को मिलके ये एक प्रकार का क्या बन जाता है, चतुर्भुज बनता है, जिसको हम कहते हैं स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। नेक्स्ट अगला हम इसमें देखते हैं कि प्रथम सार्वजनिक रेल मार्ग 1825 में उत्तरी इंग्लैंड के स्टॉकटन और डार्लिंगटन के मध्य प्रारंभ हुआ। आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे प्रथम जो रेल मार्ग है सार्वजनिक क्षेत्र में वो कौन-कौन से स्थानों के मध्य प्रारंभ हुआ, तो हमें याद रखना है कि उत्तरी इंग्लैंड के अंदर वो स्थान आते हैं। कौन सी जगह पे आते हैं वो स्थान? उत्तरी इंग्लैंड। ये जो आपको इधर ये एक छोटा सा एक देश दिख रहा है ये कौन सा है? उत्तरी इंग्लैंड, ठीक है। तो उत्तरी इंग्लैंड में ये दो जगह आती है, स्टॉकटन और दूसरी है डार्लिंगटन। इन दोनों स्थानों के मध्य पे सबसे पहले सार्वजनिक रेल मार्ग की शुरुआत हुई है और वो 1825।
25 में हुई है। उसके बाद में हम अगला अपना मानचित्र देखते हैं। इसके अंदर हम देखते हैं मानक लाइन का उपयोग कहाँ किया जाता है, ब्रिटेन में किया जाता है। आपको याद रखना है, मानक लाइन हमने पढ़ा है, कई बार पढ़ा है कि रेल लाइनों को तीन भागों में बांटा गया है, मानक लाइन या broad gauge, metre gauge, narrow gauge आप पढ़ते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं बड़ी लाइन, मानक लाइन, मीटर लाइन, छोटी लाइन। तो इस प्रकार से हमारे रेल मार्ग में हम इनके बारे में अध्ययन करते हैं, जिनमें हम बात करें मानक लाइन का जो उपयोग है वो ब्रिटेन में किया जाता है। तो आपको याद रखना है ब्रिटेन यहाँ पर इंग्लैंड एक जगह है, इंग्लैंड देश, उसमें इसी जगह को हम ब्रिटेन कहेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद में अगला जो हमारा नेक्स्ट है वो है यूरोप महाद्वीप का मानचित्र। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये यूरोप महाद्वीप है। यूरोप महाद्वीप में हम देखेंगे कि इंग्लैंड में स्थित एक टनल है जिसका नाम है Euro tunnel. Euro tunnel group द्वारा सुरंग मार्ग जो लंदन को पेरिस से जोड़ता है। यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है इंग्लैंड, इसको हम ब्रिटेन भी कह सकते हैं, इंग्लैंड है। यहाँ पर एक शहर, एक जगह आती है लंदन, ठीक है। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये देश है यूरोप के अंदर फ्रांस। इस फ्रांस में हमें एक जगह, एक शहर जो फ्रांस की राजधानी है वो दिखाई दे रही है पेरिस, ठीक है। तो इस लंदन को, इंग्लैंड के लंदन को फ्रांस के जो पेरिस से जोड़ने वाला जो जगह है, ये एक प्रकार की सुरंग मार्ग है जिसको यूरो टनल ग्रुप द्वारा प्रचारित किया गया है, ठीक है। तो ये आपको याद में रखना है, इम्पोर्टेंट है कि यूरो टनल ग्रुप द्वारा प्रचालित सुरंग मार्ग किसको किससे जोड़ता है। तो ये जगह है आपकी लंदन को पेरिस से जोड़ता है। इसके बाद में हम अगला अपना मानचित्र देखें <laughs> तो यूरोप महाद्वीप है। यूरोप महाद्वीप में हम देखते हैं इसमें कि यूराल के पश्चिम में अत्यंत सघन जाल से युक्त रूस में रेल मार्ग द्वारा देश के कुल परिवहन का लगभग 90% प्रबंधित होता है। और इसमें मास्को रेलवे का महत्वपूर्ण मुख्यालय ये आपको दिखाई दे रहा है रूस के अंदर, ये जो जगह है मास्को है। आपको याद रखना है मास्को कहाँ पर आता है, ये मास्को है, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में हमारा जो अगला मानचित्र है वो यूरोप में महत्वपूर्ण रेल केंद्र है। यूरोप में कुछ महत्वपूर्ण रेल केंद्र है जो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर इंग्लैंड में आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे लंदन, ये फ्रांस में पेरिस है, ये इधर आपका बेल्जियम में ब्रुसेल्स है, इधर आपका बर्लिन है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपका इटली में मिलान है, यहाँ पर आपका वार्सा है। ये कुछ यूरोप में महत्वपूर्ण रेल केंद्र है जो हमें ध्यान में रखने हैं कि यूरोप के महत्वपूर्ण रेल केंद्र कौन-कौन से हैं, London, Berlin, Brussels, Paris, Milan और वार्सा। इन सभी की स्थिति आपको इसमें बहुत अच्छे से दिखाई दे रही है, ये आपको अच्छे से देखना है और याद रखना है। इसके बाद में हम अपने अगले मानचित्र पे चलते हैं जो है दक्षिणी अमेरिका का मानचित्र। दक्षिणी अमेरिका के अंदर हम देखें तो दो प्रदेशों में रेल मार्ग सघन है। दो प्रदेश कौन कौन से हैं? एक तो ये है ब्राज़ील के कॉफ़ी उत्पादक प्रदेश, ये जो आपको देश दिखाई दे रहा है ये पूरा देश कौन सा है? ब्राज़ील, ठीक है। और दूसरे अगर हम क्षेत्र की, देश की, प्रदेश की बात करें तो वो है अर्जेंटीना का पंपास। ये जो आपको दिखाई दे रहा है देश है यह है अर्जेंटीना। तो ब्राज़ील के कॉफ़ी उत्पादक प्रदेश और अर्जेंटीना का पंपास जो है वो दक्षिणी अमेरिका में रेल मार्ग यहाँ पर सघन है। इसके बाद हम अपने अगले दक्षिणी अमेरिका जो मानचित्र है उसकी अगर हम बात करें तो इसमें आपको दिखाई देगा कि इसमें हम देखेंगे कि दक्षिणी अमेरिका में चिली एकमात्र ऐसा देश है जहाँ के रेल मार्ग तटीय केंद्रों को आंतरिक क्षेत्रों में स्थित खनन क्षेत्रों से जोड़ते हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं ये जो आपको इस प्रकार से कुछ बिखरा हुआ क्षेत्र जो दिखाई दे रहा है, ये पूरा जो लंबवत रूप में एक क्षेत्र है, ये पूरा देश है चिली, ठीक है। तो ये पूरा देश चिली है जो कि तटीय क्षेत्र पर स्थित है। दक्षिणी अमेरिका का ये तट है और तटीय केंद्रों को ये कौन से क्षेत्रों से जोड़ रहा है? आंतरिक क्षेत्रों में स्थित इस खनन स्थलों से जोड़ रहा है। तो हमें याद रखना है कि दक्षिणी अमेरिका का ऐसा कौन सा देश है जो जिसका जो तट के तट पे स्थित है और ये आंतरिक क्षेत्र में स्थित खनन क्षेत्रों को जोड़ता है। देखना है आपको अच्छे से चिली की स्थिति। इसके अलावा कुछ छोटी एकल मार्ग वाली रेल लाइन की अगर हम बात करें तो उसमें यहाँ पर आ जाता है आपका वेनेजुएला, ये आता है आपका कोलंबिया, ये आता है आपका इक्वेडोर, ये आता है आपका पेरू और ये आता है आपका बोलिविया। ये कुछ देश है जिनकी स्थिति आपको दक्षिणी अमेरिका में दिखाई दे रही है। तो ये सभी देश छोटी एकल मार्ग वाली रेल लाइनें यहाँ पर है। आपको इन देशों की स्थिति अच्छे से याद रखनी है। इसके बाद में हम अपने अगले मानचित्र पे चलें तो ये दक्षिणी अमेरिका का एक मानचित्र है जिसमें हम देख रहे हैं एक महाद्वीप पारीय रेल मार्ग। अब इसे आप ध्यान से देखेंगे, एक महाद्वीपीय पारीय रेल मार्ग। आप इसमें देख सकते हैं कि एंडीज पर्वत, यहाँ पर आपको ये जो दक्षिणी अमेरिका में यहाँ पे इस तरफ जो पर्वत है ये पर्वत है एंडीज, इसका नाम है एंडीज पर्वत, ठीक है। इस एंडीज पर्वत के पार अवस्थित एक दर्रा है उस प्लाटा दर्रा, जिसका नाम है उस प्लाटा दर्रा, ठीक है। इस उस प्लाटा दर्रे को पार करते हुए, इस दर्रे से गुजरते हुए, ठीक है, एक जगह है ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना की राजधानी है। ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में आता है।
को वलप्राइजो से जोड़ता है। यहाँ पर एक जगह आ रही है वेलप्राइजो। तो आप इसमें देख सकते हैं कि एक महाद्वीप पारीय रेल मार्ग है, ये अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स को वेलप्राइजो से जोड़ रहा है और कौन से पर्वत को पार करके, एंडीज पर्वत को पार करके। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है, एंडीज पर्वत में एक बीच में जो दर्रा आ रहा है उस दर्रे से ये रेल मार्ग गुजरता है जिसका नाम है उसप्लाटा दर्रा। उसके बाद हम इसमें अगले मानचित्र पे चले अपने, तो अगला मानचित्र हमारा इसमें उत्तरी अमेरिका, जिसमें संघ और प्रशांत रेल मार्ग दिखाया गया। संघ और प्रशांत रेल मार्ग की अगर हम बात करें तो इसमें प्रशांत तट पर एक देश आ रहा है सैन फ्रांसिस्को, प्रशांत तट पर एक शहर आ रहा है सैन फ्रांसिस्को, और अटलांटिक तट पर एक शहर आ रहा है न्यूयॉर्क। तो आप इसमें देख सकते हैं ये अटलांटिक तट है, ये प्रशांत तट है। अटलांटिक तट पे जो न्यूयॉर्क है इसको ये सैन फ्रांसिस्को से जुड़ रहा है। तो ये जो आपका रेल मार्ग है इसका नाम है संघ प्रशांत रेल मार्ग। आपको याद रखना है संघ और प्रशांत रेल मार्ग कौन सा है जो न्यूयॉर्क को सैन फ्रांसिस्को से जोड़ रहा है। इस प्रकार से आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखनी है। अटलांटिक तट पे कौन सा देश या कौन सा शहर आ रहा है, प्रशांत तट पे कौन सा देश या कौन से शहर आ रहे हैं, हमें इनकी स्थिति अच्छे से याद रखनी है। सैन फ्रांसिस्को कहाँ पर आ रहा है, न्यूयॉर्क कहाँ पर आ रहा है, अटलांटिक तट कौन सा है, प्रशांत तट कौन सा है, कौन सा रेल मार्ग में कौन कौन से शहरों को जोड़ा गया है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। उसके बाद में हम इसमें नेक्स्ट अपना अगले जो मानचित्र पर देखें तो यह है अफ्रीका महाद्वीप के प्रमुख रेल मार्ग। अफ्रीका महाद्वीप के अगर हम प्रमुख रेल मार्गों की बात करें तो इसके अंदर कुछ रेल मार्ग हैं, जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं बेंगुला रेल मार्ग, तंजानिया रेल मार्ग, बोत्सवाना और जिम्बाब्वे होते हुए रेल मार्ग और दक्षिणी अफ्रीकी गणतंत्र में ब्लू ट्रेन, ये कुछ इसके रेल मार्ग हैं। इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं बेंगुला रेल मार्ग की। अब बेंगुला रेल मार्ग में आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ एक जगह आ रही है अंगोला और यहाँ एक जगह आ रही है कटंगा। तो बेंगुला रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक है, इसमें अंगोला से कटंगा तक है, जो कि जाम्बिया तामपेटी से होकर जाता है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा जो इसमें रेल मार्ग है वो है तंजानिया रेल मार्ग। तंजानिया रेल मार्ग की हम इसमें बात करें तो तंजानिया आप इसमें देख सकते हैं ये जाम्बिया ताम्रपेटी से दार एस सलाम तक है। तो यहाँ पर एक जगह आ रही है दार एस सलाम, ठीक है, यहाँ पर एक जगह है दार एस सलाम और ये है जाम्बिया। तो जाम्बिया से दार एस सलाम तक है आपका तंजानिया रेल मार्ग। उसके बाद में जो हमारा अगला है वो है बोत्सवाना और जिम्बाब्वे होते हुए एक रेल मार्ग। तो आप इसमें देख सकते हैं ये जो जगह है ये है बोत्सवाना और ये जगह है आपकी जिम्बाब्वे। तो बोत्सवाना और जिम्बाब्वे होते हुए एक रेल मार्ग है।
जो कि स्थलरुद्ध राज्यों को दक्षिणी अफ्रीकी रेल तंत्र से जोड़ता है। इसके बाद में हम इसमें देख सकते हैं दक्षिणी अफ्रीकी गणतंत्र में एक ब्लू ट्रेन है जो कि केपटाउन से प्रिटोरिया तक है। तो आप इसमें देख सकते हैं यहाँ पर एक जगह आ रही है केपटाउन और ये है प्रिटोरिया। तो इस प्रकार से केपटाउन से प्रिटोरिया तक की जो ट्रेन है उसका नाम है ब्लू ट्रेन। तो ये सभी आप इसमें देख सकते हैं ये दक्षिणी अफ्रीका महाद्वीप के, सॉरी अफ्रीका महाद्वीप के प्रमुख रेल मार्ग हैं। इसके बाद में हम इसमें अपने अगले मानचित्र पे चलें तो ये ऑस्ट्रेलिया का है महाद्वीप, जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी और पूर्वी ऑस्ट्रेलिया राष्ट्रीय रेल मार्ग इसमें दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें हम अगर देखें तो ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पूर्वी तट पर एक जगह है सिडनी और ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर है इधर ये पर्थ, ठीक है। तो हम इसमें देख सकते हैं कि पर्थ से सिडनी को मिलाते हुए जो ये आपका रेल मार्ग है, ये आप इसमें देख सकते हैं ये ऑस्ट्रेलियाई पार महाद्वीपीय रेल मार्ग है। पार महाद्वीपीय का मतलब होता है ऐसा रेल मार्ग या ऐसा महामार्ग, ऐसी जगह जो कि पूरे महाद्वीप को पार कर रहा है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि एक बिल्कुल पश्चिमी तट से शुरू हो रहा है तो दूसरा बिल्कुल पूर्वी तट तक जा रहा है। तो पश्चिमी तट से पूरे पूर्वी तट तक पूरे महाद्वीप को पार कर रहा है, तो इसका मतलब है ये ऑस्ट्रेलियाई पार महाद्वीपीय रेल मार्ग में आता है, जिसको हम कह सकते हैं पर्थ से सिडनी तक ये जाता है, ठीक है। इसके बाद में हम अगला जो हमारा इसमें देखेंगे, इसमें आप देख रहे हैं कि आपको एक पार साइबेरियन रेल मार्ग दिखाई दे रहा है। पार साइबेरियन रेल मार्ग की हम बात करें तो ये विश्व का सबसे लंबा दोहरे पथ से युक्त विद्युतीकृत पर पार महाद्वीपीय रेल मार्ग है, जिसका नाम है पार साइबेरियन रेल मार्ग। आप इससे आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व का सबसे लंबा दोहरे पथ से युक्त विद्युतीकृत पार महाद्वीपीय रेल मार्ग कौन सा है, तो हमें पता होना चाहिए पार साइबेरियन रेल मार्ग। जहाँ पे भी पार शब्द आ रहा है इसका मतलब कि वो, वो उस पूरे क्षेत्र को कवर कर रहा है, वो रेल मार्ग वो जगह पूरे क्षेत्र को लगभग कवर कर रही है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ लगभग सेंट पिट्सबर्ग से शुरू हो रहा है और ये यहाँ तक व्लादिवोस्टोक तक जा रहा है। तो आप इसमें देख सकते हैं इसके बीच में कितने सारे शहर या कितनी सारी जगह आ रही है जो कि आपको सेंट पिट्सबर्ग से व्लादिवोस्टोक तक जोड़ रही है। तो ये पूरा जो क्षेत्र है वो पूरा कवर कर रही है। तो ये जो महा ये रेल मार्ग है इसका नाम है पार साइबेरियन रेल मार्ग। ये रेल मार्ग यूराल पर्वत, ओब या निसी नदियों से होकर गुजरता है, मतलब इतना लंबा है कि इन सभी नदियों से ये रेल मार्ग होकर गुजरता है। यहाँ पे एक जगह आती है चीता, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जगह है चीता। चीता एक महत्वपूर्ण कृषि केंद्र है इस रेल मार्ग पर और इरकुटस्क एक फर केंद्र है। यहाँ पर एक जगह है चीता जो एक महत्वपूर्ण कृषि केंद्र है, इरकुटस्क एक फर केंद्र है। इसके अलावा आप इस पूरे मानचित्र को अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट हम अपना जो अगला हमारा मानचित्र है उसे देखेंगे, जिसका नाम है पार कनेडियन रेल मार्ग। पार कनेडियन रेल मार्ग की बात करें तो ये जो रेल मार्ग है ये कनाडा की आर्थिक धमनी कहलाता है। आपको याद रखना है कनाडा की आर्थिक धमनी है पार कनेडियन रेल मार्ग, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं ये वैंकूवर स्थान से शुरू हो रहा है और यहाँ हैलीफैक्स सिडनी तक जा रहा है। तो आपको याद रखना है कि वैंकूवर से हैलीफैक्स सिडनी तक जो आपका रेल मार्ग जा रहा है वो कौन सा है, पार कनेडियन रेल मार्ग। और बीच में ये सभी शहर आ रहे हैं, ये आपको अच्छे से देखना है। उसके बाद में हम अपने अगले मानचित्र पे चलें, ये है हमारा ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीपीय रेल मार्ग। ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीपीय रेल मार्ग मैंने पहले ही बताया था, ये पूरा यहाँ पर्थ से शुरू हो रहा है आपका और ये इधर सिडनी तक जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, पर्थ से शुरू होकर सिडनी तक जा रहा है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। उसके बाद में इसमें एक चीज़ याद रखनी है आपको कि एक अन्य, इसमें एक अन्य उत्तर दक्षिण लाइन है जो एडिलेड और एलिस स्प्रिंग को जोड़ती है और इसे आगे डार्विन बिरदुम लाइन से जोड़ा जाता है, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट अपना जो अगला अपन देखेंगे इसमें है ओरिएंट एक्सप्रेस। ओरिएंट एक्सप्रेस की अगर हम बात करें तो ओरिएंट एक्सप्रेस इसमें देख रहे हैं आप फ्रांस में एक जगह है पेरिस, ठीक है। इस पेरिस से ये कई क्षेत्रों या कई जगहों को से होते हुए, जैसे स्ट्रेंसबर्ग है, म्यूनिक है, वियना है, बुडापेस्ट है, बेलग्रेड है, इन सभी जगहों से होती हुई ये कहाँ तक जाता है, इस्तांबुल तक जाता है। तो आपको याद रखना है ओरिएंट एक्सप्रेस पेरिस से इस्तांबुल तक जाती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ है उसमें यह है कि इस एक्सप्रेस लाइन द्वारा जो लंदन, यहाँ पे एक जगह लंदन से इस्तांबुल तक जो लगने वाला समय, यात्रा का समय था, वो इस समुद्री मार्ग से लगने वाले 10 दिनों की तुलना में मात्र छियानवे घंटे रह गए। ये आपको ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार से ये एक है ओरिएंट एक्सप्रेस। उसके बाद में हम अगला जो हमारा मानचित्र देखेंगे वो है उत्तर महासांतरीप समुद्री मार्ग। अब हम बात करते हैं अपने समुद्री मार्गों के बारे में। अभी तक हमने पढ़ा सड़क परिवहन, रेल परिवहन, अब हम बात कर रहे हैं अपने जल परिवहन की, ठीक है। तो जल परिवहन में दो प्रकार के परिवहन शामिल है, एक तो समुद्री परिवहन, समुद्री मार्ग, और दूसरा है आंतरिक जल मार्ग। समुद्री मार्ग जो है बड़े-बड़े महासागरों से होते हुए जाते हैं, जबकि आंतरिक मार्ग जो होते हैं वो स्थल मार्ग के अंदर अंदर के होते हैं। तो हमें याद रखना है समुद्री मार्ग कौन-कौन से हैं और आंतरिक जल मार्ग कौन-कौन से हैं, आपको ध्यान में रखना है। जो भी बड़े-बड़े महासागरों से होते हुए जाएंगे वो सभी समुद्री मार्ग होंगे, और जो किसी स्थल खंड के अंदर अंदर होंगे वो आंतरिक जल मार्ग होंगे। जैसे सबसे पहला जो समुद्री मार्ग की अगर हम बात करें तो वह उत्तर माशा अंतरीप समुद्री मार्ग। उत्तर माशा अंतरीप समुद्री मार्ग को आप इसमें देख सकते हैं कि ये यहाँ पर स्वेज नहर का जब निर्माण हुआ उससे पहले ये मार्ग जो था वो लिवरपूल और कोलंबो को जोड़ता था। मतलब यहाँ पर जो आपकी स्वेज नहर है इसके निर्माण से पहले इस मार्ग के द्वारा ही लिवरपूल और कोलंबो को जोड़ता था। ये मार्ग किसको जोड़ता था? लिवरपूल और कोम्बो को जोड़ कोलंबो को जोड़ता था। कोलंबो कहाँ पे आता है आपका? श्रीलंका में, और यहाँ पर इंग्लैंड में आता है आपका लिवरपूल। तो आपको याद रखना है इंग्लैंड में है लिवरपूल और श्रीलंका में है कोलंबो। तो ये इसको पहले जोड़ता था। तो ये कौन कौन से जगहों के आसपास से आप इसमें देख सकते हो जा रहा है। यहाँ पे पश्चिमी अफ्रीका आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे दक्षिणी अफ्रीका आ रहा है, यहाँ पे दक्षिणी पूर्वी एशियाई देश आ रहे हैं, ये सभी जगह यहाँ से आ रही है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो व्यापारिक मार्ग है वो अत्यधिक औद्योगिक पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश को पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिणी पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के कई क्षेत्रों से जोड़ता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में हम इसमें अगला जो हमारा मानचित्र है उसमें हम देखते हैं उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग के बारे में। अब हम देखें कि उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग है, सबसे पहली बात है सबसे विश्व का व्यस्ततम समुद्री जलमार्ग है ये। हमें याद रखना है विश्व का सबसे व्यस्ततम समुद्री जलमार्ग जिसे वृहद ट्रंक मार्ग के नाम से जाना जाता है वो कौन सा है? उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रही है, ये भूमध्य रेखा है, ठीक है, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा के उत्तर में उत्तरी अटलांटिक है और भूमध्य रेखा के दक्षिण में दक्षिणी अटलांटिक है। ये पूरा आपका अटलांटिक महासागर है। तो अटलांटिक महासागर के उत्तर वाला भाग उत्तरी अटलांटिक और दक्षिण वाला भाग दक्षिणी अटलांटिक समुद्री मार्ग कहलाएगा। अब इसमें जब हम देखते हैं उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग को, तो आप इसमें देख सकते हैं ये सभी पश्चिमी यूरोपीय देश हैं और यहाँ पर ये उत्तरी पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिकी देश है। तो उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग इन दो देशों से मोस्टली होने, होने वाले जो व्यापार है इसमें योगदान देता है। तो ये सबसे ज़्यादा व्यस्ततम जलमार्ग है क्योंकि ये दोनों देश ही सबसे ज़्यादा क्या है, विकसित देशों में आते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो व्यापार होता है वो इन दोनों देशों के मध्य होता है, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा विश्व का व्यस्ततम जलमार्ग है। इसके बाद में हम अगले अपने मानचित्र पे चलें तो इसमें हम देखेंगे दक्षिणी अटलांटिक समुद्री मार्ग। अब इसमें आप देख सकते हैं ये है दक्षिणी अटलांटिक महासागर। दक्षिणी अटलांटिक महासागर तो नाम हो गया दक्षिणी अटलांटिक समुद्री मार्ग। अब ये कौन कौन से देशों को दे, दे जोड़ता है? यहाँ पे पश्चिमी अफ्रीकी देश है भाई, यहाँ ये पश्चिम, ये अफ्रीका है तो ये इसका अफ्रीका का पश्चिमी तट है, तो ये पश्चिमी अफ्रीकी देश है। और ये दक्षिणी अमेरिकी देश है, तो यहाँ पर ये दक्षिणी अमेरिकी देश जैसे ब्राज़ील, अर्जेंटीना है, इसके अलावा यहाँ पे कई पश्चिमी अफ्रीकी देश है। तो इन दोनों देशों के बीच में जो व्यापार जिस मार्ग के माध्यम से होता है वो मार्ग है आपका दक्षिणी अटलांटिक समुद्री जलमार्ग, आपको याद रखना है। उसके बाद में हम अगले मानचित्र पर चलें तो इसमें हम देखेंगे उत्तरी प्रशांत और दक्षिणी प्रशांत समुद्री मार्ग। तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं कि ये आपकी जो बीच में इधर तो आपकी जा रही है भूमध्य रेखा, ठीक है, ये आपके बीच में भूमध्य रेखा है। अब भूमध्य रेखा के उत्तर वाला भाग उत्तरी प्रशांत हो जाएगा और दक्षिणी वाला भाग दक्षिणी प्रशांत हो जाएगा। तो उत्तरी प्रशांत में आप इसमें देख सकते हैं कि ये जो क्षेत्र है ये जोड़ता है, मतलब कि अगर हम बात करें तो उत्तरी अमेरिकी तट को एशियाई तट से जो भी व्यापार होता है, जिस प्रकार से यहाँ का आवागमन होता है, वो उत्तरी प्रशांत समुद्री मार्ग के माध्यम से होता है। तो इसमें हम देख सकते हैं कि जापान में एक जगह आ रही है योकोहामा और यहाँ पर एक जगह आ रही है वैंकूवर। तो ये वैंकूवर को आप इसमें देख सकते हैं किससे जोड़ रहा है, ये योकोहामा से जोड़ रहा है। कौन सा समुद्री मार्ग? उत्तरी प्रशांत समुद्री मार्ग। इसी प्रकार से दक्षिणी प्रशांत समुद्री मार्ग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दक्षिणी अमेरिकी तट है, पनामा नहर वाला क्षेत्र है, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, फिलीपींस, ये सारे देशों को जिस समुद्री मार्ग के द्वारा जोड़ा जाता है वो है दक्षिणी प्रशांत समुद्री मार्ग। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पतन है, उस महत्वपूर्ण पतन का नाम है होनोलुलु। अगर हम बात करें दक्षिणी प्रशांत समुद्री मार्ग का महत्वपूर्ण पतन कौन सा है तो वो है होनोलुलु। यहाँ पर एक छोटा सा आपको द्वीप दिखाई दे रहा है, ये कौन सा है? होनोलुलु। तो याद रखना है हमें। उसके बाद में हम अपने अगले मानचित्र पे चलें तो इसमें दिखाई दे रही है आपको स्वेज और पनामा नहर। स्वेज और पनामा नहर की अगर हम बात करें तो ये है अपना उत्तरी अमेरिका और ये है हमारा दक्षिणी अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच में यहाँ पर है आपकी पनामा नहर। यहाँ जो पनामा नहर बनाई गई है वो कौन से दो महासागरों को मिलाती है? अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर। अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर के बीच में यहाँ पर ये नहर बनाई है जिसका नाम है पनामा नहर। क्यों? क्योंकि पहले जब ये व्यापार होता था इतना घूम के आना पड़ता था, लेकिन इस नहर के बनने से ये जो दूरी है वो हमारी कम हो गई। इसी प्रकार से ये है आपके बीच में यहाँ पर स्वेज नहर। तो स्वेज नहर कौन से दो सागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। तो जो पहले हम इसमें देखें एक बहुत बड़ा समुद्री मार्ग की अगर हम बात करें जिसका नाम है भूमध्य सागरीय हिंद महासागरीय समुद्री जलमार्ग, जिसमें हमें इतना घूम के आना पड़ता था, या उत्तर महाशांतद्वीप जलमार्ग जिसमें हमें इतना घूम के आना पड़ता था, लेकिन स्वेज नहर के निर्माण के कारण ये दूरी हमारी इतनी कम हो गई। तो इस प्रकार से हम बात करें तो स्वेज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है और पनामा नहर अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ती है। और ये दोनों ही नहरें मनुष्य निर्मित नौवहन नहरें हैं।
इसके बाद हम इसमें नेक्स्ट अपना अगला जो मानचित्र देखिए यूरोप महाद्वीप के अंदर है, जिसके हम बात करें तो इसमें है एक जगह डसलडोर्क। डसलडोर्क है राइन नदी पर स्थित पतन। ये हम इसमें देख रहे हैं राइन जलमार्ग। अब हमने अपने सभी समुद्री जलमार्गों को पूरा कर लिया। अब जितने भी हमारे मार्ग शुरू होंगे वो कौन से हैं आपके आंतरिक जलमार्ग, ठीक है। तो अगर हम आंतरिक जलमार्ग की बात करें तो इसमें सबसे पहले नंबर पे हम देखते हैं राइन जलमार्ग। राइन जलमार्ग विश्व का सबसे व्यस्ततम आंतरिक जलमार्ग है। ध्यान रखना है आपको, अगर आपसे विश्व का सबसे व्यस्ततम समुद्री मार्ग पूछा जाता है तो आपको उत्तर देना है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। लेकिन अगर आपसे विश्व का सबसे व्यस्ततम आंतरिक जलमार्ग पूछा जाता है तो आपको उत्तर देना है राइन जलमार्ग। ये आपको कंफ्यूजन अपने दिमाग से बिल्कुल दूर करना है। राइन जलमार्ग विश्व का सबसे व्यस्ततम आंतरिक जलमार्ग है, जो कि हम इसमें देख सकते हैं नीदरलैंड, जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड, इन कई देशों से होकर जाता है, ठीक है। तो ये है आपका राइन जलमार्ग। इसके अलावा यहाँ पर एक पतन है जिसका नाम है डसलडोर्क। डसलडोर्क राइन नदी पर स्थित एक महत्वपूर्ण पतन है और राइन जलमार्ग विश्व का सबसे अधिक प्रयोग में लाया जाने वाला आंतरिक जलमार्ग है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, आंतरिक जलमार्ग है। इसके बाद में हम अपना नेक्स्ट जलमार्ग देखते हैं जो है वोल्गा जलमार्ग। वोल्गा जलमार्ग आपको दिखाई दे रहा है, ये रूस में आता है और रूस के कई इधर के कई क्षेत्रों से इधर से बहते हुए ये वोल्गा नदी जो है वो किस में गिरती है, उत्तरी कैस्पियन सागर में गिरती है। तो हम इसमें देख सकते हैं यहाँ पर ये आपका इधर कैस्पियन सागर है और कैस्पियन सागर में कौन सा जा रहा है, वोल्गा नदी। तो ये आपका है वोल्गा जलमार्ग। उसके बाद में जब हम अगला देखते हैं अपना, यह है डैन्यूब जलमार्ग। डैन्यूब जलमार्ग के अंदर आप देखेंगे ये ब्लैक फॉरेस्ट से निकलता है, जो आपका यहाँ पर इधर इधर जो एक जगह है जर्मनी, वहाँ पर एक जगह आ रही है ब्लैक फॉरेस्ट। तो ये ब्लैक फॉरेस्ट से डैन्यूब निकल रही है और इन सभी जगहों से, कई जगहों से बहती हुई ये कहाँ पे जा रही है, आपके काला सागर में जा रही है। तो ये आपका डैन्यूब जलमार्ग जो ब्लैक फॉरेस्ट से निकल के इधर काला सागर तक जा रहा है। उसके बाद में हम अपना अगले जलमार्ग की बात करें तो ये उत्तरी अमेरिका की वृहद झीलें सेंट लॉरेंस समुद्री मार्ग। तो इसको हम देख सकते हैं यहाँ पर उत्तरी अमेरिका की पाँच पाँच झीलें जिसको हम कह सकते हैं वृहद झीलें, जिसमें हम पहले भी बात करी है कई बार। यह है आपकी सुपीरियर झील, ठीक है, यह है आपकी मिशिगन झील, यह इधर आपकी ह्यूरन झील, इधर है ये ईरी और यहाँ पर है ये आपकी ऑन्टेरियो झील। इसमें एक बात ध्यान रखनी है, सू नहर, सू नहर है जो सुपीरियर और यूरन को जोड़ती है, ठीक है। उसके अलावा वेलेंट नहर है जो कि ईरी और ऑन्टेरियो को जोड़ती है। आपको याद रखना है, सू नहर सुपीरियर यूरन को जोड़ रही है और वेलेंट नहर ईरी और ऑन्टेरियो को जोड़ रही है। इसमें मुख्य पतन की अगर हम बात करें तो डुलुथ और बुफालो मुख्य पतन है जो कि सभी आधुनिक सुविधाओं से युक्त है। और ये सभी झीलें जो है ये आपकी आ जाएगी उत्तरी अमेरिका की वृहद झीलें सेंट लॉरेंस जलमार्ग के अंदर। ये आप इसको ध्यान रखें, सेंट लॉरेंस जो जलमार्ग है ये आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से उत्तरी अमेरिका में आ गया। नेक्स्ट अपना जो अगला है इसका नाम है मिसिसिपी ओहायो जलमार्ग। इसमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है आपको कि ये जलमार्ग समुद्री मार्ग नहीं है, यहाँ पे याद रखना है ये जलमार्ग समुद्री मार्ग नहीं है, ठीक है। आपकी किताब में भी मिसप्रिंट है तो हमें याद रखना है ये आंतरिक जलमार्गों में ही आएगा। उसके बाद में हम इसमें जो अगला देखते हैं इसमें है मिसिसिपी ओहायो जलमार्ग। मिसिसिपी ओहायो जलमार्ग की अगर हम बात करें तो ये जो है आपका वो संयुक्त राज्य अमेरिका के आंतरिक भागों को मैक्सिको की खाड़ी से जोड़ता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मैक्सिको की खाड़ी। तो संयुक्त राज्य अमेरिका के आंतरिक भागों को मैक्सिको की खाड़ी से जोड़ने वाला जो जलमार्ग है वो है मिसिसिपी ओहायो जलमार्ग। उसके बाद में हम इसमें अगले अपने मानचित्र पे चलें तो यहाँ पर हम बात करते हैं अब वायु परिवहन की। अब हमारा जल परिवहन पूरा हो चुका है, जल परिवहन के समुद्री मार्ग, आंतरिक जल मार्ग हमारे पूरे हुए। अब हम इसमें बात करते हैं वायु परिवहन की। तो विश्व के कुल वायु मार्गों के 60% भाग का जो उपयोग है वो अकेला संयुक्त राज्य अमेरिका करता है। विश्व के कुल वायु मार्गों के 60% भाग का उपयोग अकेला संयुक्त राज्य अमेरिका करता है, जिसके जो नोडीय बिंदु है वो है यहाँ पे एक जगह है शिकागो, जो मिशिगन झील के दक्षिण में आती है, और यहाँ पर एक शहर है न्यूयॉर्क। तो ये उत्तरी अमेरिका के अंदर, या हम बात करें संयुक्त राज्य अमेरिका के नोडीय बिंदु है। नोडीय बिंदु का मतलब होता है कि जहाँ से जहाँ से सभी जगह को आपके जो मार्ग है, परिवहन है, वो अभिसरित होते हैं, सभी महाद्वीपों की ओर ये विकृत होते हैं, ठीक है। जो भी आपके वायु मार्ग है वो इस जगह से सभी महाद्वीपों की ओर विकृत होते हैं। उसके बाद में हम अगला जो इसमें देखते हैं, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो यूरोप महाद्वीप के नोडीय बिंदु है, इसमें लंदन है, पेरिस है, एम्स्टर्डम है। ये तीन यूरोप के नोडीय बिंदु है जहाँ से आपके सभी महाद्वीपों की ओर मार्ग विकृत होते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें वायु सेवाओं का अभाव कौन-कौन सी जगह पर, तो रूस के एशियाई भाग है, अफ्रीका महाद्वीप है, दक्षिणी अमेरिका है, यहाँ पर वायु सेवाओं का अभाव है, इन जगहों पर वायु सेवाओं का अभाव है। तो हमसे पूछा जा सकता है कि उत्तरी अमेरिका या संयुक्त राज्य अमेरिका के नोडीय बिंदु कौन से हैं, शिकागो और न्यूयॉर्क। आपके यूरोप के नोडीय बिंदु लंदन, एम्स्टर्डम और पेरिस। और कौन-कौन से महाद्वीपों में वायु सेवाओं का अभाव है, तो रूस के एशियाई भाग, अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका। इसमें ऑप्शन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन सकता है, किसी भी प्रकार से आपका प्रश्न बन सकता है, तो आपको याद रखना है। इसके बाद में जो अगला हमारा इसमें देखते हैं ये है बेगंज पाइपलाइन। बेगंज पाइपलाइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मैक्सिको की खाड़ी में जो स्थित तेल के कुएं हैं इनको उत्तरी पूर्वी राज्यों में, यहाँ से ये इन उत्तरी पूर्वी राज्यों में तेल ले जाती है। बिगिंज पाइपलाइन की बात अगर हम बात करें तो एक ऐसी प्रसिद्ध पाइपलाइन है जो कि मैक्सिको खाड़ी में से तेल के कुओं से उत्तरी पूर्वी राज्यों में ये तेल ले जाती है। तो कहाँ पर मैक्सिको की खाड़ी है, का उत्तरी पूर्वी राज्य, ये आपको देखना है। इसके बाद में हम अगला देखें इसके अंदर तो एक प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय तेल और प्राकृतिक गैस पाइपलाइन है जो कि विश्व में सबसे अधिक लंबी होगी और ये जो होगी वो ईरान और भारत के बीच होगी, ईरान और भारत के बीच वाया पाकिस्तान होते हुए, ठीक है। तो ये हमें याद रखनी है, प्रस्तावित में आएगी। प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय तेल और प्राकृतिक गैस पाइपलाइन की बात करें तो विश्व में सर्वाधिक लंबी होगी और ईरान और भारत के बीच जो वाया पाकिस्तान होगी। तो आपको ये अच्छे से याद रखना है। तो अभी तक हमने जितने भी मानचित्रों के बारे में अध्ययन किया, ये सभी मानचित्र आपके लेसन नंबर फोर और लेसन नंबर एट जिसका नाम है मानव विकास और परिवहन और संचार से संबंधित आपके जो है ये मानचित्र हैं। इन सभी मानचित्रों को आप बहुत अच्छे से ध्यान से देखें और इनकी बहुत बारीकी से इनको पढ़ें अच्छे से और उनको याद करें, जिससे कि आपके आने वाले सभी सवाल इनसे संबंधित या किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो तो वो अच्छे और बिल्कुल सही हो। आप सभी को good luck to all, all the best. जल्दी फिर मिलते हैं। Thank you so much and good luck to all.